हाय ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की जो रीडिंग है वो हम करने वाले हैं, आपके पार्टनर क्या वापस आ रहे हैं, ठीक है। तो इसी टॉपिक पे हम लोग आज की रीडिंग करेंगे, देखेंगे कि क्या वो वापस आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, क्या कुछ बन रहा है उनके माइंड में, क्या कुछ ऐसा सोच रहे हैं वो कि एक्शन लेंगे नहीं लेंगे, क्या करेंगे वो, ठीक है। तो यही हम आज की इस रीडिंग में देखेंगे कि क्या वो वापस आ रहे हैं। जैसा कि आप लोग बहुत सारे रीडिंग्स देखते हो, मेरी रीडिंग्स देखते हो और सारे यूट्यूबर्स की रीडिंग्स देखते हो, ठीक है। तो उन लोगों की रीडिंग देखते हो या फिर मेरी ही रीडिंग देखते हो, आपके दिल में एक होप जगती है कि हाँ मेरा पार्टनर आएगा। आप ऐसे भी इंतज़ार कर रहे हो कि मेरा पार्टनर आएगा। तो वही हम आज की इस रीडिंग में क्लियर होंगे कि क्या वो वापस आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो I hope ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करेगी, ठीक है। मैं कोशिश तो करूँगी कि सबके साथ ये रीडिंग रेजोनेट करे, और ना करती है तो ईश्वर की आ, कह सकते हैं, आ, मुझे <laughs> पता नहीं कि कैसे रीडिंग रेजोनेट नहीं करती है, लेकिन जहाँ तक है आ, मैं कोशिश करती हूँ कि बहुत सारे लोगों की एनर्जी को पिक करके तब ये रीडिंग करूँ, क्योंकि जनरल रीडिंग में मैं बहुत सारे लोगों की एनर्जी को पिक करना चाहती हूँ और तब जो है ना ये रीडिंग करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि सबको ही पता चले कि उनके पर्सन का क्या है, क्या माइंड में चल रहा है, क्या सोच रहे हैं, क्या एक्शन लेने के बारे में ये सोच रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग यही इस टॉपिक पे रीडिंग करने वाले हैं। I hope reading आपके साथ रेजोनेट करे। सो, पहले तो हम लोग जो है ना ये Tarot card से ये जो मैं सिचुएशन देखने वाली हूँ, उसके बाद मैं Tarot card से इस कार्ड से मैं देखने वाली हूँ, ठीक है। ये आप लोग को ज़्यादा समझ में आता है और ये कार्ड से जो है ना मैं सिचुएशन को देखूँगी, क्लियर करूँगी कि क्या सिचुएशन है आप दोनों के दरमियान, ठीक है। और इसके बाद हम लोग देखेंगे एनर्जी ऑरेकल कार्ड का मैं आज यूज़ करने वाली हूँ, देखेंगे कि आपके पार्टनर वापस आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो आज की रीडिंग चलो स्टार्ट करते हैं। हमेशा की तरह ये एक जनरल रीडिंग रहेगी, तो आपको वैसे ही लेना है, ठीक है। और जिनके साथ रीडिंग रेजोनेट करती है प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें आप लोग। मैं भी मेहनत करती हूँ तो मेरे मेहनत का फल बस इतना सा है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करना है इसको, ठीक है। तो चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं।
Okay, please universe guide me, please universe guide me, please guide me, please please guide me. और हाँ गाइस, जिनको भी पर्सनल रीडिंग लेनी है मुझसे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे दी जाएंगी। व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इसी नंबर पे आपको कांटेक्ट करना है पर्सनल रीडिंग के लिए, ठीक है। तो चलो रीडिंग देखते हैं। और पर्सनल रीडिंग जो होती है फ्री रीडिंग नहीं होती है, ठीक है। Okay, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं, जो भी व्यूअर देख रहे हैं उनकी क्या एनर्जी है, क्या अभी सिचुएशन क्या है, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। मैंने शायद डेक ही उल्टा पकड़ा है। <laughs> Okay, please guide me. Okay, चलो कोई ना, चलो अब देखते हैं। Please universe guide me, please guide me, क्या सिचुएशन है अभी, please guide me, please universe guide me, please guide me, please universe please guide me. हम्म, चलो अब कार्ड्स जो है ना निकालते हैं, हम देखते हैं क्या कार्ड्स की एनर्जी है हमारे सामने, ठीक है। सो पहला कार्ड मैं निकाल रही हूँ, पेज ऑफ वेसल्स का कार्ड है यहाँ पे, ठीक है। ओके, तो ये ऐसे जो है ना यहाँ ऐसे रिवर्स में आया था, ठीक है। मैं रिवर्स में ही ले लेती हूँ, वरना आप लोग कहोगे कि नहीं <laughs> रिवर्स में आया था, आपने सीधा कर दिया। चलो रिवर्स में ही देखते हैं, जो कार्ड मैं रिवर्स में आएगा वो रिवर्स में ही लूँगी, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, अगला है फोर ऑफ वेसल्स का कार्ड। हम्म, ओके, और देखते हैं। Please universe guide me, please guide me, please universe guide me. Okay, hmm, Woodward का मैन, मैन का कार्ड है यहाँ पे। और कार्ड देखते हैं, यहाँ पे the wheel का कार्ड है। ओके, ये भी रिवर्स में आया है मेरे पास, ठीक है। यहाँ पे the journey है, ठीक है। ओके, रिवर्स में आया है कार्ड, सो इसलिए मैं रिवर्स में ही ले रही हूँ, ठीक है। ओके, सो यहाँ पे बॉटम ऑफ the deck जो है, यहाँ पे पेज ऑफ एरोस का कार्ड है, ठीक है, पेज ऑफ एरोस का कार्ड है। ओके, तो यहाँ कार्ड करंट सिचुएशन में देखूँ आपकी, ठीक है, तो यहाँ सिचुएशन कुछ ऐसी बता रही है, आपकी लाइफ में बहुत सारे उतार चढ़ाव चल रहे हैं अभी आप, आपकी लाइफ में, ठीक है। बहुत सारी ऐसी परेशानियाँ चल रही हैं, जो आपने कभी एक्सपेक्ट नहीं की थी और ये लंबे टाइम से चल रही हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। आप लंबे टाइम से ये फेस कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पे ये कार्ड मुझे बता रहा है। तो यहाँ कार्ड्स क्या बता रहे हैं मुझे कि आप जो है ना यहाँ पे बहुत परेशानियों से, बहुत कठिनाइयों से जूझ रहे हो। आपकी लाइफ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ठहर सी गई हैं, ठीक है, ठहर सी गई हैं। डेथ यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ जर्नी का कार्ड है जो कि होता है नॉर्मल डेक में डेथ का कार्ड, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना, यहाँ रिवर्स का कार्ड आया है, रिवर्स में आया है कार्ड, जो कि मुझे बता रहा है कि आपकी जो चीज़ें चलनी चाहिए, मतलब जिस चीज़ में जो है ना यहाँ पे रुकावट नहीं आनी चाहिए, उस चीज़ में आपकी रुकावट आ रही है, ठीक है। आपकी लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं। यहाँ पे ये जो थ्री कार्ड्स है ना, ये थ्री कार्ड्स मुझे बता रहे हैं कि बहुत सारी रुकावटें आ रही हैं। कुछ ऐसे भी आपकी, आप जब जो है ना ऐसे शांति में बैठ रहे हो तो आप सोच भी रहे हो कि मैंने क्या ऐसा किया है जो मुझे इतना दुख झेलना पड़ रहा है, इतना कुछ मेरी लाइफ में कुछ आगे ही नहीं बढ़ रहा है, एकदम से स्टक हो गए हो आप, एकदम से ना आगे बढ़ रहे हो ना पीछे हो रहे हो, एकदम से एक अचानक से चेंज आया है आपके इस सिचुएशन में, ठीक है। मतलब आपका दुनिया, आपकी लाइफ, आपकी जो है ना, आपकी जो एक खुशनुमा लाइफ थी वो अचानक से चेंज आया और उस चेंज उस चेंज के आने की वजह से आपकी लाइफ यहाँ पे ठहर सी गई है, रुक सी गई है। बहुत परेशान, बहुत सारे चेंजेस। मुझे लगता है कि किसी से यहाँ पे झगड़े भी हुए होंगे आपके, ठीक है, आपके दोस्तों से, या फिर यहाँ पे आपने किसी को खो दिया है, अपने पार्टनर को खो दिया है, जिस वजह से आप बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे एक एक ऐसी एनर्जी में होना जैसे कि ज़िंदगी रुक सी गई है आपकी, ठीक है। इसलिए जो है ना आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा सोचते हो, बहुत ही ज़्यादा डीप लेवल की थिंकिंग करते हो आप, बहुत ही ज़्यादा, ठीक है। यहाँ पे ये कार्ड भी मुझे वही बता रहा है कि यहाँ पे किसी से हो सकता है कि आपकी अनबन भी हुई हो, यहाँ पे जो है ना कुछ चेंजेस होने का, कुछ नेगेटिव चेंजेस होने का आपको डर लग रहा है, आपके अंदर कुछ नेगेटिविटी आ रही है कि हाँ कुछ ऐस, इसका रिजल्ट जो है ना मुझे कुछ और ना झेलना पड़े। आप, आपकी लाइफ में कुछ ऐसा हुआ ही है जिस वजह से आप डर से गए हो, आप थम से गए हो अपनी लाइफ में, ठीक है। एकदम से ठहराव आ गया है आपकी लाइफ में, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा है जैसे कि ये मेरा दुर्भाग्य है, मैं इसे झेल रहा हूँ या झेल रही हूँ, क्यों ऐसे हुआ, ठीक है। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आई हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं। और यहाँ पे हो सकता है कि आप इतने ज़्यादा परेशान हो कि आप स्मोकिंग करते होगे, ड्रिंकिंग करते होगे, ऐसा कुछ मुझे दिख रहा है कि आ, मुझे पता है कि आ, ये सबके साथ रेजोनेट नहीं करेगी स्मोकिंग और ये नशीली चीज़ें जो है ना, मुझे यहाँ पे जहाँ तक दिख रहा है या आप या फिर आपके पार्टनर की ये वाली एनर्जी हो सकती है कि वो नशीली चीज़ों का जो है ना सेवन कर सकते हो हैं, ठीक है, या करते होंगे।
ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि कार्ड्स ऐसे आए हैं और यहाँ पे वही आप सोचे जा रहे हो अपने, देखो यहाँ पे सोच तो बहुत रहे हो आप और वही हिम्मत भी दिखा रहे हो कि नहीं मुझे इस सिचुएशन से लड़ना ही होगा। ये जो है ना आपका ठहराव आ गया है आपकी लाइफ में, अचानक जो चेंज आया है उसमें आप बहुत ही अपने आप को थामे हुए हो, बहुत ही स्ट्रेंथ के साथ आप यहाँ पे खड़े हो इस सिचुएशन से लड़ने के लिए, ठीक है। आपके अंदर दिल में ऐसा है कि हाँ कुछ कुछ गलत ना हो जाए, कुछ ऐसा हो ना जाए जिससे मैं कुछ और खो दूँ, ठीक है। लेकिन यहीं पे मैं देखूँ ना तो आप आप स्ट्रेंथ के साथ एकदम खड़े हो कि चलो जो होगा सो देख लेंगे हम, ठीक है। तो ऐसी वाली भी एनर्जी है। और ओके, सो माइक थोड़ा सा ना <laughs> हो गया था, चलो ऐसी वाली भी एनर्जी है जो कि मुझे बता रही है, ठीक है। तो चलो अब हम टैरो के द्वारा देखते हैं कि आपके पार्टनर आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। आप यही सोच सोच के जो है ना और ज़्यादा टेंशन में हो गए हो कि मेरा पार्टनर आएगा कि नहीं आएगा, मैं इस रिलेशनशिप का क्या करूँ, इस सिचुएशन का क्या करूँ, कैसे करूँ। बहुत सारे क्वेश्चन हैं आपके माइंड में, बहुत सारे क्वेश्चन, अनंत क्वेश्चन, ठीक है, अनंत क्वेश्चन कह सकते हैं। चलो और देखते हैं टैरो के द्वारा कि हाँ क्या है। Please universe guide me, please universe guide me. जो भी व्यूअर देख रहे हैं क्या उनके पार्टनर वापस आ रहे हैं? Please universe guide me, please guide me, please guide me, please guide me. Magician, hmm okay चलो और कार्ड्स देखते हैं। Please universe guide me, please universe guide me. यहाँ पे नाइट ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड है, ओके। यहाँ पे again four of swords, very nice, four और four, four of cups and four of swords. Hmm चलो देखते हैं। और यहाँ पे टू कार्ड्स है मेरे पास, तो यहाँ पे द हाई प्रीस्टेस का कार्ड है और यहाँ पे है मेरे पास टेन ऑफ वैंड्स का कार्ड है। ओके, मैं साइन आपको बताऊंगी, आप थोड़ा सा वेट कर लो, ठीक है। यहाँ पे है अर्थ, ओके। यहाँ है द सन, वेरी नाइस। <laughs> तो चलो यहाँ क्या है, द हर्मिट का कार्ड है, ठीक है, bottom of the deck, okay. तो यहाँ साइन में आपको बता देती हूँ, यहाँ है air sign, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sag. यहाँ पे अर्थ भी है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न। यहाँ पे सिर्फ वाटर साइन नहीं है, तो वाटर नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग चले जाओगे, क्योंकि यहाँ पे मैजिशियन भी है, इनके पास देख रहे हो ये वाटर का साइन है, ठीक है। यानी कि चारों ही एलिमेंट्स हैं हमारे पास, सारे ही साइन अवेलेबल हैं, ठीक है। तो चलो रीडिंग करते हैं अब।
देखो यहाँ the hermit का कार्ड आया है बॉटम ऑफ the deck, ठीक है, जो कि मुझे बता रहा है कि आपके पार्टनर, ठीक है, आपके पार्टनर ये या, या ये आपकी एनर्जी भी हो सकती है, क्योंकि ये एनर्जी आपकी है तो ये एनर्जी भी मुझे लगता है कि कुछ हद तक आपकी भी है। The hermit का कार्ड है। The hermit मतलब क्या कि ये जो है आपके पार्टनर, ये अपनी ज़िंदगी से उदास हो चुके हैं, अपनी ज़िंदगी से परेशान हो चुके हैं, इनको अपनी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम झेलनी पड़ रही है, बहुत सारे ऐसे सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है, बहुत ऐसी मजबूरी है इनके सामने जिसको लेकर के ये डील नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। बड़ी परेशानी हो रही है इनको, ठीक है। इनकी लाइफ में जो है ना बहुत सारी ऐसी मुसीबतें हैं, ऐसे मुसीबतें तो आप भी झेल रहे हो और ये पर्सन भी झेल रहे हैं, इसलिए मैंने कहा कि ये आपकी एनर्जी हो सकती है, क्योंकि ये सबके होते हुए भी, ये सबके होते हुए भी क्या है, अकेले हैं, ठीक है, अकेले हैं, इनके आगे पीछे दाएं बाएं कोई नहीं है, एकदम से अकेले हैं, अकेला फील ही हो रहा है इनको, ठीक है। तो ये मायूस हैं, ठीक है, मायूस हैं, लेकिन इनको क्या एक एक लाइट तो दिख रही है कि हाँ इसके आगे जो है ना सवेरा है, अंधेरे के बाद हमेशा उजाला होता है, ठीक है। तो इनको जो है ना एक मोटिवेशन तो मिल रहा है, लेकिन क्या हो रहा है, इनकी हिम्मत नहीं हो रही है कि मैं आगे बढ़ूं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे आपके पार्टनर जो है ना स्टक हैं, ये भी स्टक हैं, ये भी ना आगे जा रहे हैं ना पीछे जा रहे हैं, बस स्टक हैं, ठीक है। और जो ये ये जो लाइट दिख रही है ना, इसको ये देख नहीं रहे, इसको ये ध्यान नहीं दे रहे हैं कि हाँ यहाँ पे लाइट जल रही है, यानी कि यहाँ पे उजाला है, ठीक है। इनको नहीं दिख रहा है क्योंकि इनके अंदर से इनका इनका अंदर का मुझे दिख रहा है ना, अंदर से इनका दिल जो है ना एकदम से उदास हो जाता है। जैसे कि हम कैसे होता है ना कि हमारी ज़िंदगी से अगर कोई पर्सन चला जाता है तो हम उसके बिना ना एकदम खाली सा महसूस करते हैं, एकदम सा खाली। तो वही आपके पार्टनर भी महसूस कर रहे हैं अभी इस वक्त, ठीक है। तो उनकी एनर्जी मुझे ये दिख रही है। तो वो आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, आप लोग देख रहे हो कार्ड्स, देखो ये क्या हो रहा है इनकी लाइफ में। मैंने कहा ना कि इनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स चल रही हैं, इनकी लाइफ में परेशानियां हैं। देखो कुछ ऐसी परेशानियां होती हैं ना, कुछ ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं हमारे सामने कि हम उसे ना चाह करके भी हमें उसे निभाना पड़ता है, क्योंकि हमारी फैमिली है, हमारी फैमिली के मेंबर हैं जो हम पे डिपेंड हैं, ठीक है। तो वैसे ही आपके पार्टनर हैं, ठीक है, कि इनके पास बहुत सारी जिम्मेवारियां हैं जिसको ये निभा रहे हैं। हालांकि ये निभाना नहीं चाहते हैं क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा, ये जो देख रहे हो ये गठरी कितनी सी भारी है, ये देख रहे हो लकड़ियाँ कितनी सी भा कितनी भारी हैं, फिर भी ये पर्सन जो है ना अपने कंधे पे उठा रहे हैं, ये इसको झेल रहे हैं। इनके आगे पीछे दाएं बाएं कोई दिख रहा है आपको? नहीं दिख रहा है ना। वैसे ही इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, इतनी सारी परेशानियाँ हैं इनके सामने कि ये पर्सन को कुछ समझ में ही नहीं आ रहा कि मैं कैसे डील करूँ, क्या करूँ, क्या करूँ, है ना। तो ये भी जो है ना मजबूर हैं अपनी परेशानियों को लेकर के, और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि ये अपने फैमिली की परेशानियों को लेकर के ज़्यादा मजबूर हैं, फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाने को ज़्यादा मजबूर हैं। इनके हो सकता है कि फैमिली में इनके फादर या फिर मदर कुछ ऐसा इशू चल रहा हो, लेकिन फैमिली के तरफ मुझे इनका झुकाव ज़्यादा दिख रहा है क्योंकि ये फैमिली लविंग पर्सन है, ठीक है। फैमिली को सबसे पहले रखते हैं, फैमिली को जो है ना, फैमिली को कोई तकलीफ़ नहीं देना चाहते हैं, इसलिए ये खुद को तो तकलीफ़ झेल रहे हैं लेकिन अपनी फैमिली को ये तकलीफ़ नहीं झेलने देंगे, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है आपके पार्टनर की। लविंग पर्सन है, बहुत ही अच्छे पर्सन, ऐसे पर्सन जो मिलते हैं ना, किस्मत वालों को मिलते हैं, जिनको अपनी जिम्मेवारियों का एहसास होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये मुझे दिख रहा है। और देखो, जिम्मेवारियों का एहसास होता है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपके आपके लिए इनकी जिम्मेवारियाँ नहीं है, नहीं, जिम्मेवारियाँ हैं, लेकिन क्या है, कोई भी पर्सन अपनी फैमिली के बारे में पहले सोचता है, अपने पार्टनर के बारे में बाद में सोचता है, क्योंकि वो फैमिली के लिए मजबूर है, ठीक है। क्यों मजबूर है? क्योंकि उसकी फैमिली है, उसकी फैमिली ने हर वक्त उसका साथ दिया है, ठीक है, उसके पार्टनर ने भी दिया है, लेकिन बचपन से ही, छोटे से ही उसकी फैमिली उसके साथ है, ठीक है। तो ऐसे कोई भी पर्सन करता है, ठीक है। मुझे जहाँ तक लगता है कि ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाना, ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हाँ, यहाँ पे इनको कमी ये है कि ये आपको टाइम नहीं दे पा रहे हैं, आप दोनों के रिलेशन सही नहीं चल रहे हैं, बहुत दिनों से सेपरेशन में हो आप लोग, ठीक है। तो ये भी सही नहीं है, फैमिली भी है, आप भी हो, दोनों ही तरफ ही रिश्ता निभाना चाहिए, लेकिन क्या है, इनको अभी दिख रहा है कि नहीं, पहले मेरी फैमिली है, उसके बाद ही मेरा पार्टनर है, मेरी बीवी है, मेरे हस्बैंड है, जो भी हैं, ठीक है। तो इनको ये लग रहा है, ओके। तो इस बारे में जो है ना आपके पार्टनर ये बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं। देखो, ये रात में जो है ना, ये रात में जब भी आ, अपने बेड पे जाते हैं ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा सोचते हैं, ये आंखें बंद करते हैं और आपके साथ जो जो पल बीते हैं, जो भी जो पल इन्होंने खूबसूरत से पल गुजारे हैं ना, वो सब याद करते हैं, सब देखते हैं कि हाँ क्यों, आ, क्या, कैसे, क्यों हो गया। देखो यहाँ पे जो है ना आपके बारे में सोचा तो ज़रूर जा रहा है, आपके पर्सन अगर आपको भूल गए होते, आपके पास आना ही नहीं होता इनको, तो वो आपके बारे में क्यों सोचते, है ना। तो ये भी सोचने वाली बात है। तो ये पर्सन जो है ना, ये सोच रहे हैं, आपके बारे में सोच रहे हैं, ये किसी और के बारे में नहीं सोच रहे हैं, ठीक है। ये बड़ी गहराई से थिंकिंग चल रही है यहाँ पे, ठीक है।
और इनके सामने जो है ना, देख रहे हो, इनके इनके सामने ना ये शॉर्ट्स है यहाँ पे, ठीक है। तो मतलब इनको एक कहते हैं ना कि गहराई में एकदम डूब के, इसकी परवाह बिना किए एकदम गहराई में डूब के और ये जो है ना थिंकिंग किए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। और मेरे जहाँ तक मुझे दिख रहा है ना कि ये जो है ना पर्सन, ये मेडिटेशन और मैनिफेस्टेशन भी करते हैं आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स तो मुझे बता रहे हैं, आप यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि आप आ, देखो आपके बारे में जो है ना आपके पार्टनर ये भी थिंकिंग करते हैं, मतलब वो एक्शन तो लेना चाहते हैं, ठीक है, एक्शन तो लेना चाहते हैं, ये मैं मुझे दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे मेरे पास जो है ना टू कार्ड्स हैं जो कि बता रहे हैं कि हाँ एक्शन लेंगे, ठीक है। यहाँ पे द हाई प्रिस्टिस का कार्ड है, तो ये कार्ड भी मुझे बता रहा है कि आपके पार्टनर आपके बारे में सोचते हैं कि ये पर्सन के पास बहुत सारा बहुत सारा सीक्रेट है, ठीक है, आप बहुत एजुकेटेड हो, ठीक है। देखो एक आ, सिर्फ पेन से लिखना ही पढ़ाई नहीं होती है, दिमाग की भी पढ़ाई होती है। और क्या होता है, हमारी दुनियादारी जो समझ में आ, समझता है ना, वो सबसे बड़ी पढ़ाई होती है, ठीक है। कोई डिग्री हासिल कर लेना वही पढ़ाई नहीं होती है, ठीक है। तो आप लोग कमेंट में ये मत बोलना कि हाँ वो तो पढ़ी लिखी ही नहीं है, वो पढ़ाई लिखा नहीं है, ऐसा नहीं है, ठीक है। दुनियादारी जिसने सीख ली ना उसने सबसे बड़ी पढ़ाई कर ली है ना। तो यहाँ पे आपके पार्टनर यही सोचते हैं कि उन यही सोचते हैं कि उसने अपने इंट्यूशंस बहुत उसकी इंट्यूशंस बहुत तेज हैं, आपकी बहुत इंट्यूशंस तेज होंगी, आपने बहुत कुछ अपने आप पे वर्क किया होगा, ठीक है। यहाँ पे इनको ऐसा लगता है कि आप में बहुत सारे सीक्रेट्स हैं, आपने बहुत सारे अपने अंदर चीज़ें छुपाई हैं जो जो है ना इस पर्सन को पता नहीं है, ठीक है। इनको ऐसा लगता है कि उसने मुझसे बहुत कुछ छुपाया है, ये गलत है, उसको मुझसे शेयर करना चाहिए। तो इनको ये भी लगता है, ये जो है ना इसलिए जो है ना स्टक पड़े हुए हैं कि मैं क्या करूँ, कौन सच है कौन झूठ है, क्या जाने भगवान ईश्वर जाने, है ना। तो यहाँ पे आपके पार्टनर जो है ना ये सब सोच समझ के यहाँ पे देख रहे हैं कुछ अचानक से चेंज होगा, कुछ अचानक से चेंज होगा और आपकी लाइफ में फिर से वही खुशियाँ, वही प्यार, वही मोहब्बत आने वाली है, ठीक है। यहाँ पे नाइट ऑफ सॉर्ट्स का भी कार्ड है, नाइट ऑफ सॉर्ट्स का भी कार्ड मुझे बता रहा है कि ये जो है ना जल्द से जल्द जल्द से जल्द जो है ना एक्शन लेने वाले हैं, ये जल्द से जल्द आपके पास आने वाले हैं, ये जल्द से जल्द आ रहे हैं आपके पास, ठीक है। तो आज का जो हमारा रीडिंग का टॉपिक था कि क्या वो वापस आ रहे हैं आपके पास, तो हाँ जी वो वापस आ रहे हैं। नाइट ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है तो वो वापस आने ही वाले हैं, ठीक है। और यहाँ पे वापस आने के बाद यहाँ पे क्या हो रहा है, द सन का कार्ड है। द सन का कार्ड मतलब उजाला, ठीक है। आपकी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स थी उसका सफाया, उसका खात्मा, यानी कि ये जो सिचुएशन आप झेल रहे हो यहाँ पे सब खत्म होने वाला है, ठीक है। और यहाँ पे जो है ना यहाँ एक न्यू बिगनिंग होने वाली है, एक नया सवेरा होने वाला है आपकी लाइफ का, ठीक है। तो यहाँ कार्ड्स ये बता रहे हैं कि वो वापस आ रहे हैं। चलो देखते हैं कब तक वापस आ रहे हैं इस एनर्जी ऑरेकल कार्ड से। Please universe guide me, please guide me, please guide me, हाँ, टू, नंबर टू जर्नी। <laughs> मैंने कहा ना वो वापस आ रहे हैं, देख रहे हो आपकी लाइफ में जो है ना यहाँ खुशियों का दरवाज़ा जो है ना अब खुलने वाला है एकदम। ये खुशियों का दरवाज़ा जो है ना खुलेगा और आप दोनों फिर से उसी गली को जाओगे जहाँ सर आप लोगों ने कभी सपने में देखा था, आपका सपना था कि आप दोनों साथ में हो और उस गलियों की सैर करो जिस जिस गलियों में आपने सपने सजाए थे, ठीक है, जिसके सपने सजाए हैं आपने, जहाँ जहाँ जाना है आपको, एक जर्नी स्टार्ट होने वाली है, एक न्यू बिगनिंग स्टार्ट होने वाली है, एक एक आपका सपना पूरा होने वाला है, ठीक है। सो कुल मिलाकर देखा जाए ना तो एक यहाँ पे आपकी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत ही दिख रही है मुझे। यहाँ पे द सन का कार्ड भी आया है जो कि बता रहा है कि ज़िंदगी की एक नई शुरुआत है ये आपके लिए, ठीक है। तो ये आपको हंसते हंसते एक्सेप्ट करना है, ठीक है। आप बहुत, आपने बहुत परेशानियां झेली हैं अपनी लाइफ में, मुझे ये साफ साफ दिख रहा है, साफ साफ, ठीक है। और अब जो है ना ये परेशानी ख़त्म होने वाली है। अब जो है ना ये ये अब आपके साथ होने वाला है, यानी कि ये जो है ना ये खुशियों का दरवाज़ा जो आसमान को जाता है, ठीक है, ऊंचाई को जाता है, उस ऊंचाई पे जो है ना अब आप चढ़ने वाले हो, उस ऊंचाई को छूने वाले हो, एक अपने आप को आज़ाद करने वाले हो, ठीक है। आज की शायद आज की जो मैंने दूसरे चैनल पे रीडिंग डाली थी उसमें भी कुछ ऐसा ही कार्ड आया था कि अपने आप को खुले आसमान में छोड़ दो। सो आप लोग वो करोगे तो ये जो है ना मुझे लगता है कि ये अब जो है ना ये अब टाइम दूर नहीं है। तो नंबर टू का कार्ड आया है। नंबर टू यानी कि two days, two weeks, two month लग सकते हैं आपके पार्टनर को आपके पास आने में। मैं ईश्वर से दुआ करूँगी, प्रार्थना करूँगी कि आपके पर्सन आपके पास जल्द ही वापस आ जाएं। सो ये है, ओके। तो ये रही आज की रीडिंग हमारी, जो आज का हमारा टॉपिक था कि KYA wo wapas AA rahe HAI। तो हाँ जी, वो वापस आ रहे हैं दो दिन में, दो घंटे में, आ, दो वीक्स में, <laughs> सप्ताह में और आ, दो महीनों में, ठीक है। सो ये रहे आज की reading. So thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।